बाल का वदू की दादी यानि की सुरेखा सीकरी आज हमारे बीच नहीं रही करोडों दिलों पर राज करने वाली सुरेखा सीकरी ने 75 साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया सुरेखा सीकरी ने ग्लैमर नहीं बलकि अपने टैलेंट के बलबूते पर फिल्मों में अपनी पहचान बनाई थी तो आज हम सुरेखा जी की याद में आपको उनकी 10 अनकही बाते बताऊंगी तो चलिए शुरुवात करते हैं सुरेखा सीकरी ने नैशनल स्कूल आफ ड्रामा से 1971 में ग्रैजुशिन किया था इसके बाद सुरेखा ने लगभग 10 साल तक NSD रिपेटरी कंपनी के साथ जम कर थेटर किया 1978 में राजनीतिक ड्रामा किस्सा कुर्सी का में वो पहली बार नजर आई थी यू तो ये प्रतिभाशाली आक्टरस 50 सालों से फिल्म और टीवी से जुड़ी थी मगर उन्हें भारत के घर घर में टीवी सीरियल बालिका वधु की सक्त महिला के किरदार दाती सासे पहचान मिली आज भी सुरेखा को इस किरदार के लिए याद किया जाता है बहुत कम ही लोगों को पता है कि सुरेखा सीक्री बॉलिवुड आक्टर नशरोदेन शाह की साली लगती है सुरेखा को फिल्म तमस ममो और बधाई हो के लिए तीन बार नैशनल अवार्ड भी मिला था सुरेखा नाकेबल नैशनल अवार्ड बलकि संगीत के छेतर में भी नामी अवार्ड जीत चुकी है साल 1989 में सुरेखा को संगीत नाटक अकैडमी अवार्ड से समानित किया गया था उन्हें आखरी बार जोयाक्तर की घोस्ट स्टोरेज में सेग्मेंट में देखा गया था जिसका प्रीमियर नेट्फिक्स पर हुआ था 2020 में सुरेखा सीकरी को दूसरी बार ब्रेन स्ट्रोक आया था तब ही से उनकी तव्यत खराब चल रही थी 2018 में सुरेखा सीकरी को परलाइटिक स्ट्रोक आया था National Award के अलावा सुरेखा ने एक Film Fair Award, एक Screen Award और छे Television Academy Award जीते थे सुरेखा ने हिंदी के अलावा मल्यालम फिल्मों में भी काम किया है इसी के साथ वो कई सारे पौपलर सीरिल में भी नज़र आ चुकी है खेड टेले रिपोर्टर की तरप से सुरीखा सीकरी के निधन पर भावपोन शद्धान जली टीवी की दुनिया की खबरों को जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले